Big Bash League 2024 Brisbane Heat और Perth Scorchers. Big Bash League का बत्तीसवां मैच ऑस्ट्रेलिया के गाबा मैदान पर Brisbane Heat और Perth Scorchers के बीच खेला जाएगा। पिछली बार जब ये टीमें खेली थीं तो वे ब्रिस्बेन के ब्रिस्बेन क्रिकेट स्टेडियम में थीं। Perth Scorchers ने टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला किया। Brisbane Heat ने पहले बल्लेबाजी करते हुए एक सौ छप्पन रन बनाए, लेकिन Perth Scorchers ने और भी बेहतर प्रदर्शन किया और एक सौ सत्तावन रन बनाकर मैच जीत लिया। Perth Scorchers के दो खिलाड़ियों, जोश इंग्लिश और आरोन हार्डी ने वास्तव में अच्छा खेला और अपनी टीम को जीत दिलाने में मदद की। जेसन बेहरनडॉर्फ ने भी शानदार प्रदर्शन करते हुए चार ओवर में सिर्फ 21 रन देकर तीन विकेट लिए और उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच चुना गया। क्या Perth Scorchers कल का मैच जीतेंगे या Brisbane Heat Big Bash League में अपनी सात मैचों की जीत का सिलसिला खत्म कर देगी? आप स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके पता लगा सकते हैं कि कौन जीतेगा। वे आपको मैच शुरू होने से आधे घंटे पहले बता देंगे। सभी मैचों के शुरू होने से पहले उनकी भविष्यवाणी जानने के लिए आप हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। इंतजार न करें, अभी Raghav CRICKET ANALYSIS से जुड़े। आइए शुरू करते हैं आज का प्री मैच विश्लेषण। ब्रिस्बेन में ब्रिस्बेन क्रिकेट ग्राउंड नामक स्थान पर एक क्रिकेट मैच हो रहा है। इसकी शुरुआत बुधवार 10 जनवरी को दोपहर दो बजकर दस मिनट बजे होगी। इस मैदान पर यह अट्ठावनवां मैच हो रहा है। पिछले मैचों में 30 बार पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है और 28 बार दूसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम औसतन 131 रन बनाती है। इस मैदान पर बनाए गए सर्वोच्च स्कोर का रिकॉर्ड Brisbane Heat टीम के नाम है, जो पाँच विकेट के साथ 224 रन है। उनके नाम सबसे कम स्कोर का रिकॉर्ड भी है, जो 90 रन पर ऑल आउट हो गए। आइए खेल में खेलने वाली टीमों और कुछ महत्वपूर्ण खिलाड़ियों पर नजर डालें जो बल्लेबाजी और गेंदबाजी में अच्छे हैं। Perth Scorchers के लिए जैक क्रॉली ऊपर जाकर बल्लेबाजी करने वाले पहले खिलाड़ी होंगे, सैम व्हाइटमैन उनका समर्थन करेंगे। फिर एरोन हार्डी नंबर तीन पर बल्लेबाजी करने आएँगे, उसके बाद जोश इंग्लिश नंबर चार पर, लॉरी इवांस नंबर पाँच पर और कूपर कोनोली नंबर छह पर बल्लेबाजी करने आएँगे। उसके बाद नंबर सात पर वेस एगर, नंबर आठ पर झाय रिचर्डसन बल्लेबाजी करेंगे। नौवें नंबर पर एंड्रयू टाई, दसवें नंबर पर हैमिश केंजी और ग्यारहवें नंबर पर लांस मॉरिस हैं। Josh Brown Brisbane Heat cricket team के पहले खिलाड़ी बनने जा रहे हैं। कॉलिन मुनरो उनकी मदद और समर्थन के लिए वहां मौजूद रहेंगे। नाथन नचासविन तीसरे खिलाड़ी होंगे, उसके बाद Matt Renshaw, Sam Billings, Paul Waters, Michael Neser, Xavier Bartlett, Spencer Johnson, Mitchell Swepson और मैथ्यू कुहनमैन होंगे। वहां दो टीमें एक खेल खेल रही हैं। प्रत्येक टीम में महत्वपूर्ण खिलाड़ी होते हैं। कुछ खिलाड़ी गेंद को बल्ले से मारने में अच्छे हैं, जैसे Colin Munro, Josh Brown, Aaron Hardie और जोश इंग्लिश। अन्य खिलाड़ी गेंद फेंकने में अच्छे हैं, जैसे Xavier Bartlett, Matthew Kuhnemann, Jason Behrendorff और एंड्रयू टाई। आइए देखें कि दोनों टीमों ने एक दूसरे के खिलाफ खेलते हुए कितना अच्छा प्रदर्शन किया है। उन्होंने अब तक 21 मैच खेले हैं।
Brisbane Heat टीम ने सात मैचों में पहले बल्लेबाजी करते हुए तीन मैच जीते हैं और बाद में बल्लेबाजी करते हुए चार मैच जीते हैं। Perth Scorchers टीम ने बारह मैचों में पहले बल्लेबाजी करते हुए सात मैच और बाद में बल्लेबाजी करते हुए सात मैच जीते हैं। अब आप हमें कमेंट करके बताएं कि आपके अनुसार कौन जीतेगा। अब आइए देखें कि दोनों टीमें अपने हालिया मैचों में कैसा प्रदर्शन कर रही हैं। एक खेल में पांच मैच खेले गए। Brisbane Heat टीम ने चार मैच जीते और Perth Scorchers टीम ने भी चार मैच जीते। दोनों टीमें खुश महसूस कर रही हैं क्योंकि उन्होंने अपना सबसे हालिया मैच जीता है। हम आपको बता सकते हैं कि कल का खेल कौन सी टीम जीतेगी, लेकिन सबसे पहले आप स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर टेक्स्ट कर सकते हैं। वे आपको खेल शुरू होने से आधे घंटे पहले बता देंगे कि कौन सी टीम जीतेगी और कौन सी टीम हारेगी। आप सभी खेलों के शुरू होने से पहले पूर्वानुमान प्राप्त करने के लिए हमारे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं। इंतजार न करें, अभी Raghav CRICKET ANALYSIS से जुड़े। हमारे क्रिकेट विशेषज्ञ के अनुसार 45% संभावना है कि Brisbane Heat मैच जीतेगी और 55% संभावना है कि Perth Scorchers जीतेगी। विजेता टीम Brisbane Heat हो सकती है। आपको क्या लगता है कौन जीतेगा? हमें टिप्पणियों में बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इस तरह आप सबसे पहले हमारे नए वीडियो देखेंगे और पता लगाएंगे कि कौन सी टीम जीतेगी और कौन हारेगी। हम आपको अगले वीडियो में देखेंगे। देखने के लिए धन्यवाद।